Welcome to furniture दोस्तों चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए अवार्ड कंपनी के Hand Planer लेके आऊँ। जैसे पहले मैं इनके Block Planer और मार्किंग गेज लेके आया था, काफ़ी carpenter भाई ने उस वीडियो को प्यार दिया। दोस्तों ऐसी इस वीडियो को भी आपने प्यार देना है। दोस्तों एक मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, जो उनसी ऑडियंस नहीं आती वो क्या करती है, चैनल को ना तो सब्सक्राइब करती है ना वीडियो को लाइक करती है। उनसे मेरी रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक भी, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और वीडियो को लाइक भी करें। और दोस्तों ये भी मैं बताऊँगा ये आपको Hand Planer कहाँ से परचेज करने हैं और इनका क्या क्या प्राइस है। जो सा वीडियो का लाइक का टारगेट है वो पाँच हज़ार का, वो मुझे पता सभी carpenter भाई वीडियो शुरू होने से पहले लाइक का बटन दबा देंगे। चलो वीडियो शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन का बटन दबाएँ हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों सबसे पहले हम पाँच नंबर वाले की बात करेंगे, यानी कि जिसकी लंबाई हम नापते हैं कितनी कंपनी देती है। वैसे तो हम इसको चौदह इंची का बोलते हैं, ये तेरह इंची सात सूत की इसकी लंबाई है। और इसकी चौड़ाई की बात करें तो ये ढाई इंची का है। दोस्तों इसमें ऐसी क्या खास बात है जो सा और प्लेनरों से ये बिल्कुल अलग है, यानी कि जितने भी प्लेनर हमारे और हैं, यानी कि कई मुझे carpenter भाई बोलते हैं उनका परफॉर्मेंस सही नहीं होता, यहाँ वुड पर हम लगाने चाहते हैं वहाँ सर लगता ही नहीं है, या धार लक्की आ जाती है या धार कुब्बी हो जाती है। यानी कि धार लक्की कुब्बी होने का मतलब ये है जब आपका जो सी बेस प्लेट है ये सही नहीं होगी, अगर ये कुब्बी होगी गुलाई में होगी तो हमारी धार को लक्का करेगी, अगर ये लक्की होगी तो धार को हमारा कुब्बा करेगी। यानी कि ये बिल्कुल जीरो जीरो है, यानी कि सीएनसी मशीनों द्वारा ये तैयार होते हैं ये प्लेनर। और जितने भी आपके हाथ में जो प्लेनर होंगे आप उन पर देखिए हैंडल वगैरह जो सा होगा प्लास्टिक का होगा, इसके अंदर हैंडल वगैरह जो सी आगे नॉब वगैरह लगी हुई है ये वुड की लगी हुई है। ये वुड की इसलिए कल को पसीना वगैरह भी आता है तो हमारे हाथों से कभी स्लिप नहीं होगी और हमारे हैंड के लिए भी काफ़ी यानी कि अच्छी रहती है, इसकी पकड़ काफ़ी अच्छी रहती है। और आप बैक साइड में भी देखोगे तो ये इन्होंने वुडन का हैंडल दे रखा है, तो वुड का आपके पास भी हैंडल होगा, जरा ध्यान से देखना, वो प्लास्टिक के हैंडल है, उनके अंदर क्या होता है पकड़ने के बाद थोड़ी सी रफ रफपन आ जाता है, तो वो हमारे हाथ को भी यानी कि इतना सेट सफाई नहीं हो पाते हम हाथ हमारा, यानी कि वो चुभती है। जो इसमें बिल्कुल स्मूथनेस आपको मिलेगी, पॉलिश कर रखी है इसके ऊपर। और देखिए टप के ऊपर भी इन्होंने ब्रास की इन्होंने की हुई है। ये ब्रास किस लिए है, बड़ी ईजी तरीके से खुल जाता है। अगर मैं टप को खोलूंगा, ये देखिए बड़ी तरीके से ये टप हमारा ओपन हो जाता है, ये देखिए टप ओपन हो गया, ठीक है। और इन्होंने टप के ऊपर भी इन्होंने ये दे रखी है, मार्किंग दे रखी है। अगर धार लगानी है ये पच्चीस डिग्री के अंदर लगानी है, ये आपको नज़र आ रहा होगा, ये देखिए, ये देखिए। और सबसे अच्छी बात क्या है, जैसे हम अपनी तेग को लेफ्ट राइट में करते हैं ये भी अच्छी तरीके से मूव होता है। और देखिए यहाँ पर इन्होंने ब्रास की दे रखी है। आम जो से प्लेनर होते हैं उनके अंदर क्या आती है, लोहे की होती है, या बार बार हमें तेल देना पड़ता है, अगर महीना डेढ़ महीना नहीं चलाया तो वो जाम हो जाते हैं। इसको आप साल भर भी रखोगे क्योंकि लोहा और इसमें कभी जंग नहीं लगेगा। ये देखो कैसे वर्क कर रहा है, ये देखिए, ये देखिए कैसे वर्क कर रही है, ये देखो, ये यानी कि सारी ज़िंदगी ऐसे ही रहेगा। और हाँ दोस्तों, जो उनसे इनके हैंडल में भी स्क्रू लगे हुए हैं वो भी इन्होंने ब्रास के लगा रखे हैं, यानी कि इन्होंने किसी भी कंपनी के साथ इन्होंने कंपटीशन नहीं कर रखा। इनकी जो सी क्वालिटी है बहुत ज़बरदस्त और बेस्ट है, क्योंकि ये इंडिया के अंदर ये पहले इन्होंने 2004 में या 5 में बेचे थे, फिर इन्होंने बंद कर दिए थे। अब ये जितना भी माल वगैरह ये अपने इंडिया में नहीं बेचती, इंडिया से बाहर बेचती है। पर आप फिर, फिर भी आप घबराइए नहीं, तो आपको जो भी परचेज करना होगा तो आपको इस बार इंडिया में ही मिलेगा। अब मैं इसका तेक वगैरह फिट करके दिखाता हूँ आपको। ये देखिए तेक इस तरीके से फिट हो जाएगी और ये इस तरीके से आपका ये टप आपको जितना भी टाइट करना है तो आप उस हिसाब से वर्क कर सकते हो। और दोस्तों, और ये देखो इसकी वर्किंग कितनी अच्छी है, आगे पीछे एक जैसी जाती है। ये देखिए तेक बिल्कुल आगे पीछे एक जैसी जा रही है, जितना भी आपने निकालना है। बाकी मैं आपको वर्क करके भी दिखाऊंगा। दोस्तों तेक आपने लेफ्ट राइट में करनी हो तो इसका लीवर भी बड़ा स्मूथ काम करता है। ये देखिए, ये नहीं कि आपका हैंड का जोर लगेगा, उंगलियों का, फिंगर का, बिल्कुल ईजी काम करता है मलाई की तरह। दोस्तों अब हम बात करेंगे चार नंबर की, यानी कि हमारा जो सा नौ इंची का प्लेनर है उसकी बात करेंगे। अब ये देखिए इसकी जो सी लंबाई है, यहाँ से हम नापेंगे एंड तक कितनी है ये, सॉरी दोस्तों ये दस इंची में है, ये हमारे पास दस इंची का है, ठीक है। क्योंकि यहाँ तक अगर नापेंगे तो यहाँ तक हमारा नौ इंची का आता है, क्योंकि इसमें हैंडल लगा तो इन्होंने फालतू बढ़ा रखा, दस इंची के करीब है, ठीक है। हम इसको दस ही मानते हैं। और दोस्तों ऐसे ये कितना है, ये हमारा ढाई इंची का है। और जो सी इसके अंदर तेक आती है वो हमारी दो इंची की आती है इसके अंदर ना, यानी कि जो सा ये नौ इंची वाला है इसके अंदर भी चार नंबर वाले के अंदर दो इंची की आती है, और जो सा अपना चौदह नंबर चौदह इंची का था तो इसके अंदर भी दो इंची की आती है, ठीक है। और सेम है बाकी इसमें भी वुड का ही है, तो इसमें भी ब्रास का है। और दोस्तों ये देखिए इसमें इन्होंने लर्निंग कितनी अच्छी कर रखी है, यानी कि हमारे हाथ से ये स्लिप स्लिपिंग ना हो। ये देखिए आपको नज़र आ रही हो ये, तो इसको हम लर्निंग बोलते हैं, यानी कि ये चिकना नहीं है, ये देखिए बिल्कुल, ये देखिए ये प्योर ब्रास है। उन्होंने क्वालिटी से कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर रखा, यानी कि बेस्ट इन्होंने क्वालिटी कर रखी है। मैं आपको ये भी बता दूं, अवार्ड की कंपनी बाहर को ये टूल सप्लाई करती है। और सेम प्रोसीजर जैसे ही है जैसे इसका, मैं आपको इसका वर्क भी करके दिखाऊंगा, इसमें प्लेनिंग हम कैसे किस तरीके से करते हैं। ये देखिए, देखिए इसके अंदर तो इन्होंने स्क्रू यहाँ पर यहाँ पर लगा रखा बड़े वाले प्लेनर के अंदर, चौदह इंची वाले के अंदर, और जो सा हमारे पास नौ इंची वाला है तो इन्होंने यहाँ पर नहीं लगा रखा है, क्योंकि क्योंकि हमारे हैंड में दिक्कत ना हो तो इन्होंने ऊपर ऊपर से ही स्क्रू एक दे रखा है। और इसमें भी वुडन का ही हैंडल है, तो इसके अंदर भी वुडन का ही हैंडल है। सेम सेम चीज़ है, इसके अंदर फंक्शन वही है, यानी कि लंबाई चौड़ाई सेम है इनकी, ढाई इंची की, इसकी भी ढाई इंची की, लंबाई में सिर्फ फ़र्क है। दोस्तों हम दोनों प्लेनरों का वेट भी चेक करेंगे। पहले हम चौदह इंची वाले का करेंगे कितना है, ये देखिए ये आया दो किलो तीन सौ आठ ग्राम इसका वेट आया चौदह इंची वाले का। अगर हम नौ इंची वाले का करते हैं वेट, उसका देखते हैं कितना आया है।
तो ये आया एक किलो सात सौ छत्तीस ग्राम के करीब आया। मैंने दोनों का आपको वेट भी दिखा दिया है। दोस्तों जब हम कभी भी किसी या पार्टी के घर में वर्क करते हैं तो हम क्या करते हैं, या तो फर्श होता है, फर्श के ऊपर प्लाई डाल के ये पोर्शन हमारा फर्श का होता है तो उसके ऊपर हम वर्क करते रहते हैं। वर्क करने से क्या होता है कि हमारा ये जो सा लोहा, ये अपना प्लेनर का साइड होती है, गर्म हो जाती है, तो उससे काफ़ी टेम्परेचर को ना फ़र्क पड़ता है, यानी कि एक, एक या डेढ़ एम एम के करीब इसमें बट पड़ जाता है, तो हमारा कभी परफॉर्मेंस सही नहीं देता। आपने क्या करना, हमने इस तरीके से ठिया बना रखा है, ये देखिए, ये हर एक साइड पर हम ऐसे लेके जाते हैं, तो आप भी ऐसे बना लीजिए। इधर हमने फंसा दिया, यानी कि कोई दूसरे आदमी की ज़रूरत की पकड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती, इस तरीके से आप इसमें वर्क कर सकते हो तो बहुत ईजी तरीके से वर्क होता है आपका। अब मैं आपको वुड के साथ इसको करके दिखाता हूँ कि वुड के साथ इसका कैसा रिजल्ट है। ये देखिए दोस्तों, जितनी वुड है चौड़ाई उतना ही इसका ये निकल रहा है। ये देखिए दोस्तों, आपका नौ इंची के प्लेनर का परफॉर्मेंस दिखाता हूँ। ये यानी कि छोटे मोटे काम के लिए सबसे बेस्ट है। जैसे कोई हाथ में पकड़ के आपने टेपर करनी हो, ये देखिए। दोस्तों ये मेरे पास अवार्ड का प्लेनर है, ये मैंने 2006 में लिया था। ये देखिए आज तक वैसे का वैसा, ना ये इसमें करवट आई, ना टेढ़ा हुआ, ना बट पड़ा, ये ऐसे का ऐसे चल रहा है। और दोस्तों और मैं आपको दिखाता हूँ, खजाना दिखाता हूँ। ये मेरे पास स्टनली का प्लेनर है, मेरे फादर का टाइम का। ये देखो यहाँ पर लिखा भी हुआ स्टनली, और यहाँ लिखा हुआ मेड इंग्लैंड। ये 79 का है। कि ये नहीं है कि मैं इम्पोर्टेड टूल आपको यूट्यूब के चैनल चालू है जब भी दिखाता हूँ, यानी कि यो टूलों से मैंने इम्पोर्टेड इम्पोर्टेड टूलों से ही काम किया, मैं उन्हीं से वर्क करता हूँ। ये देखिए, ये देखिए स्टनली आपको नज़र भी आ रहा होगा, और यहाँ मेड इन इंग्लैंड लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है मेड इन इंग्लैंड। तो इसमें भी जितनी भी है ये, ये वुड के हैं, ये ब्रास का लगा हुआ है, ये हत्ती टूट गई थी तो हमने, हमने प्लास्टिक की लगा दी थी, तो अब इसमें ये भी हम चेंज करेंगे, वुड की लगाएंगे इसके अंदर। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो सा वुड का हैंडल है और प्लास्टिक के हैंडल में क्या फ़र्क रहता है। अगर प्लास्टिक का हैंडल होगा तो हमारा ये वाला हैंड, यानी कि ये वाला जो सी है ये ब्लैक हो जाती है, हार्ड हो जाता है, और वुड के हैंडल में क्या सॉफ्ट रहता है, पकड़ने की भी काफ़ी अच्छी इसकी अच्छी पकड़ रहती है। और दोस्तों इसमें क्या बात है, जो उनसे बच्चे नए आते हैं उनको नहीं पता होता जो सा इसकी बेस प्लेट होती है ये टेढ़ी हो जाती है, जैसे उसको आप कैसे सीधा कर सकते हो। आपने क्या करना है, ग्रेनाइट का जैसे पत्थर होता है उसके ऊपर क्या करना, सौ नंबर वाले रेगमल को ऐसे आपने किसी भी एडेसिव के साथ ऐसे लगा देना है। और ब्लेड बाहर निकालने के बाद आपने क्या करना है, इसका ब्लेड बाहर निकाल देना है। ये देखो इस तरीके से आप ब्लेड बाहर निकाल देना इसको। तो इसके ऊपर क्या करना है, आपने पंद्रह से बीस बार जरा आप इसके ऊपर वर्क करोगे तो आपकी ये जो सी बेस प्लेट है बिल्कुल सीधी हो जाएगी। और दोस्तों परचेजिंग के लिए जैसे मैंने बोला, जैसे आप ऑर्डर दोगे तो हफ्ते और दस दिन के बीच में आपको मिल जाएगा। दोस्तों अब हम इनके प्राइस की बात करते हैं। परफॉर्मेंस मैंने आपको अच्छी तरीके से बता दिया है। और जो सा अपना चौदह इंची वाला रंदा है ये आपको पड़ेगा बाईस सौ रुपये का। हो सकता है आप लोग पंच कर रहे होंगे, जो आपके हाथ में प्लेनर है वो हो आपके पास सस्ता हो, क्योंकि इसके अंदर खूबियाँ इतनी है तो करके ये महंगा है। जैसे एक कारीगर आपके पास आठ सौ वाला होता है, एक छः सौ वाला होता है। छः सौ वाला मुकाबला कभी आठ सौ वाले का नहीं करेगा। यही प्लेनर में, प्लेनर की बात है, क्योंकि ये पुरानी कहावत है हमारे पंजाबियों में, कहता है सस्ता रोंदा बार बार, महंगा रोएगा एक बार। यानी कि जो सा महंगा लेगा वो एक बार रोएगा, उसको पंच जरूर करेगा, हाँ यार मैंने महंगा ले लिया। सस्ते में बार बार आदमी परेशान होता रहता है, कभी उसमें बट पड़ गया, कोई भी कोई भी आप टूल कोई भी चीज़ ले लीजिए, ये नहीं कि मैं टूलों की बात करता हूँ। तो ये वाला जो सा पड़ेगा ये आपको पड़ेगा दो हज़ार का। ये आपको अगर चाहिए हो या अवार्ड के टूल वगैरह आपको परचेज करने हैं, या हम आपको दुकान पर नहीं मिलेगा, सामने स्क्रीन के ऊपर आपको व्हाट्सअप नजर नंबर नज़र आ रहा होगा, तो वहाँ जाके कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगर Block Planer आपको चाहिए होंगे तो Block Planer के रेट भी आपको बता रखे हैं, तो आपको वो भी आपको वहाँ से परचेज कर सकते हो। और आपको मार्किंग गेज चाहिए वो भी आपको परचेज कर सकते हो वहाँ पर। तो दोस्तों ये आपको वीडियो कैसे लगी, अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन का बटन दबाने के बाद ऑल का बटन दबा देना, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। धन्यवाद, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।